गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज का तुम्हारा टॉपिक है यूनिट फोर्थ का सुपर हैवी एलिमेंट या अति भारी तत्व। हम एक्टिनाइड सीरीज में देखते हैं। एक्टिनाइड सीरीज में फर्स्ट हमने एक्टिनम को कंपैरिजन के लेते हैं। Actinium 89, 90 is thorium, 91 is proactinium, 92 is uranium. इस यूरेनियम के बाद के बाद आता है नेपट्यूनियम 93 से लॉरेंशियम 103 के जितने भी हैवी लैंथेनाइड एलिमेंट हैं, जितने भी हैवी एक्टिनाइड्स एलिमेंट हैं यूरेनियम के, उन सबको ये सारे एलिमेंट हमारे रेडियोधर्मी होते हैं। रेडियोधर्मी मतलब they are radioactive element and they are unstable, अस्थाई होते हैं। ये सब जितने भी तत्व हैं नेपट्यूनियम 93 से लॉरेंशियम 103 के सारे तत्व मानव द्वारा निर्मित किए गए हैं या आर्टिफिशियल न्यूक्लियर रिएक्शन द्वारा बनाए गए हैं। इन सभी तत्वों को हम they are made by artificial nuclear reaction, artificial संश्लेषित न्यूक्लियर रिएक्शन। इसलिए इन सभी तत्व को हम क्या बोलते हैं? या तो बोलते हैं ट्रांस यूरेनिक एलिमेंट या इनका दूसरा नाम है super heavy element. Super heavy element 103 तक ही खत्म नहीं होते हैं, इनकी सीरीज 104 से 109 तक के जितने भी एलिमेंट हैं उनको भी हम सुपर हैवी एलिमेंट कहते हैं, क्योंकि ये सारे एलिमेंट रेडियो एक्टिव होते हैं। ये मानव के द्वारा आर्टिफिशियल न्यूक्लियर रिएक्शन द्वारा बनाए जाते हैं। इनकी अर्धायु काल कुछ सेकंड की ही होती है, मतलब इनका अर्धायु काल काफी कम होता है, इसलिए ये सभी रेडियो एक्टिव होते हैं। न्यूक्लियस इनका अनस्टेबल होता है। अब हमने इनका जो नाम लिखा, नेम लॉरेंशियम तक हमें पता था, एक था तुम्हारा 100, एक था 101, एक था 102, एक था 103। हंड्रेड एंड हंड्रेड का नाम जब एक्टिनियम में किसका 100, किसका 100 में 100 क्या नाम था उसका, तत्व का नाम एक्टिनाइड्स में क्या रखा गया था जिसका एटॉमिक नंबर 100 था, that is fermium.
फिर 101 का मेंडेलीवियम, फिर 102 का नायोबियम, 103 का लॉरेंशियम। मेंडेलीवियम, फर्मियम साइंटिस्ट थे, उन्होंने इन नामों के लिए इस पर क्या किया, ऑब्जेक्शन किया कि इन तत्वों के नाम फर्मियम, मेंडेलीवियम ना रखा जाए, इनके नाम हमें किस पद्धति से रखे गए हैं केमिस्ट्री में, that is from IUPAC, IU international union pure and applied chemistry के अनुसार इन अति भारी तत्वों के नाम रखे गए, जिसके लिए उसने हर जैसे वन ज़ीरो सबके लिए अलग-अलग सफिक्स तथा प्रीफिक्स का यूज किया गया। जैसे फर्स्ट अंक जो भी हमने नंबर दिया क्या था हमारा आईयूपीएसी के अनुसार, IUPAC zero one two three four five six seven eight and nine, यही नंबर आएंगे। यदि ज़ीरो है तो हम उसके लिए क्या यूज करेंगे, निल। यदि वन है तो हम यूज करेंगे अन, टू के लिए बाई, थ्री के लिए ट्राई, फोर के लिए Q U A D quad, क्या यूज करेंगे, Q U A D. Five के लिए हमने यूज किया पेंट, सिक्स के लिए हेक्स, फाइव सेवन के लिए हेप्ट, इसके लिए ऑक्ट, इसके लिए ई एन ई ईन, किसके लिए नाइन, नाइन के लिए हमने क्या यूज किया, ई एन ई ईन। अब हमारा मान लो फुल नेम क्या है इसका, इसका नाम है निल अन बाई ट्रायम, क्या बोलेंगे इसको, ट्रायम, इसको बायम, इसको अनियम, क्या लगता है अर्थ में, अ यू एम अनियम, इसको क्वाडियम, पेंटियम अंत में लगने वाला, हेक्सियम, हैप्टियम, इसको हम सेप्ट भी लिख सकते हैं, ऑक्टियम और इसको इनियम। अब हमारा फर्स्ट वर्ड क्या है, क्या क्या यूज किया अपन ने सिंबल में, यदि जीरो है तो हमने यूज किया निल, वन है तो अन, टू है तो बाय, थ्री है तो ट्राई, फोर है तो क्वाड, फाइव है तो पेंट, सिक्स है तो हेक्स, सेवन है तो सेप्ट, एट है तो ऑक्ट, नाइन है तो ई एन ई इन। अब लास्ट में जब हम इसका नाम लिखेंगे तो उसके अंत में हमें क्या लगाना है, आई यू एम. क्या लगाना है सब में, आई यू एम सब में। अब हमारा फर्स्ट नेम है वन जीरो जीरो। वन के लिए हमने क्या यूज किया, अन, ज़ीरो के लिए निल और इसके लिए निल आई यू एम. क्या लगा दिया अंत में अपन ने? I U M, that is suffix. क्या नाम हो गया इसका शॉर्ट में? यू एन एन. क्या नाम हुआ इसका? U N N, un nil nilium. One zero one क्या लिखेंगे हम? अन निल फिर अनियम। क्या लिखेंगे हम? U N U. One zero two un, one के लिए अन, ज़ीरो के लिए निल, फिर हम इसके लिखेंगे bium, B I B I U M. क्या नाम होगा? U N B. One zero three क्या नाम होगा? Un nil trium, U N T. One zero four, one zero four un nil quadium. क्या लिखेंगे? U N Q. One zero five un nil pentium. क्या नाम हो गया इसका? U N P. One zero six un nil six के लिए क्या यूज किया हमने? Hexium, U N H. One zero seven un nil septium, U N S. One zero eight un nil octium, U N O. One zero nine un nil enium, U N E. इस तरह हम 100 से 109 सुपर हैवी एलिमेंट के आईयूपीएसी नेम के अनुसार नाम लिख सकते हैं। वन होगा या तो अन होगा, zero nil, two bi, three tri, four quad, five pent, six hex, seven hept, eight के लिए ऑक्ट, नाइन के लिए इन। और अंत में हमें क्या लगाना है? I U M. We use I U M. जैसे वन जीरो जीरो का क्या लिखा था हमने? Un nil nilium, N I N. One zero one का अन निल यूनियम। क्या लगाना है सफिक्स के तौर पे हमें? आई यू एम. ये थे हमारे सुपर हैवी एलिमेंट। जितने भी हमारे सुपर हैवी एलिमेंट होते हैं उनमें जो न्यूक्लियस होता है, इस न्यूक्लियस में जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रेजेंट होता है, उनकी जो संख्या होती है वो यदि मैजिक नंबर में प्रेजेंट होती है तो उस न्यूक्लियस को हम स्टेबल मानते हैं। जैसे मैजिक नंबर कौन सा है तुम्हारा? 50, 82। कौन कौन से मैजिक नंबर माने गए हैं? 50, 82, 114, they are also a magic number. 126, 164, 184, ये सब हमारे मैजिक नंबर हैं। यदि ये मैजिक नंबर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या में प्रेजेंट हैं इतने, तो ये जितने भी न्यूक्लियस होते हैं ये सब हमारे स्टेबल होते हैं। जैसे for example U N Q 104 का नाम है यू एन क्यू, इसमें 278 और 114, तो क्या है इसकी संख्या? मैजिक नंबर है, तो ये क्या होगा तुम्हारा? स्टेबल न्यूक्लियस माना जाएगा। U N H, U N H यदि इसका 126 और 210 है, इसमें भी मैजिक नंबर प्रेजेंट है, तो ये भी हमारा स्टेबल न्यूक्लियस होगा। जितने भी सुपर हैवी एलिमेंट होते हैं उन सबका टी हाफ या अर्ध आयु काल केवल कुछ ही सेकंड का होता है। जिनका अर्ध आयु काल कम रहता है वो सब हमारे अनस्टेबल न्यूक्लियाई या वो हमारे रेडियोधर्मी तत्व कहलाते हैं।